हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपनी YouTube channel Motivation By DIKSHA में। फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं प्रथम वर्ष के Syllabus की। तो चलिए देखते हैं कि आपके D.El.Ed 1st year में कितने पेपर होते हैं। सबसे पहला जो पेपर होता है आपका बाल्यावस्था एवं बालक का विकास, ये पेपर है आपका childhood and development of children. तो आपका ये जो पेपर है ये एक्सटर्नल पेपर आपका 70 नंबर का रहेगा और इसमें इंटरनल आपका रहेगा 30, यानी कि ये जो पेपर है टोटल पेपर रहेगा आपका 100 नंबर का। सेकंड पेपर देखते हैं तो सेकंड पेपर भी आपका है समसामयिक भारत समाज में शिक्षा, ये भी इसी तरीके का रहेगा कि 70 नंबर का एक्सटर्नल और 30 नंबर का इंटरनल, टोटल 100। नेक्स्ट पेपर है थर्ड पूर्व बाल्यावस्था, इसके बारे में जानेंगे आप ईयरली चाइल्डहुड क्या होती है, इसकी मीनिंग डेफिनेशन पूरा आप इसमें पढ़ेंगे। तो इसमें भी ये पेपर टोटल आपका रहेगा 100 नंबर का। नेक्स्ट पेपर है आपका भाषा बोध एवं प्रारंभिक भाषा का विकास, understanding language and early language development. ये पेपर आपका जो रहेगा फ्रेंड्स ये एक्सटर्नल पेपर आपका 25 का रहेगा और इसमें भी इंटरनल पेपर 25 का, यानी कि ये टोटल रहेगा 50 नंबर का। नेक्स्ट पेपर देखते हैं पाठचर्या में शिक्षण संप्रेषण तकनीकी का एकीकरण, ये पेपर आपका 50 नंबर का, एक्सटर्नल और इंटरनल भी 50 का, यानी कि टोटल हो गए ये 100 का। नेक्स्ट पेपर है आपका योग, छठवां पेपर है, सिक्स पेपर है आपका प्रोफेंसी इन इंग्लिश, तो ये आपका पेपर है 25 नंबर का एक्सटर्नल और इंटरनल आपका रहेगा ये 25 नंबर का, यानी कि फिफ-, अ, 50 नंबर का रहेगा। फिर नेक्स्ट सेवन्थ पेपर है आपका योग शिक्षा, तो योग शिक्षा भी आपका 25 नंबर का रहेगा एक्सटर्नल और आपका इंटरनल रहेगा 25 का, यानी कि टोटल 100 नंबर का। आठवां आपका पेपर रहेगा मातृभाषा। मातृभाषा में इसमें से आपका जो इतने सारे ऑप्शन दिए हैं आपके पैडागॉजी के, तो आप में जैसे दिया है ए हिंदी एवं भाषण शिक्षण, दूसरा दिया है संस्कृत, तीसरा है मराठी और चौथा है उर्दू। तो आपके कॉलेज में जो भी लैंग्वेज इसमें से सिलेक्ट किए जाएंगे आप उसको ले लेंगे फ्रेंड्स। तो आपका ये जो पेपर रहेगा 70 नंबर का, यानी कि इसमें आपकी जो एक्सटर्नल है वो 70, इंटरनल है 30, यानी कि टोटल 100। नेक्स्ट पेपर है 9 पैडागॉजी ऑफ इंग्लिश, तो पैडागॉजी ऑफ इंग्लिश का जो पेपर रहेगा ये भी 70 का रहेगा, external internal 30, total 100। Last paper है आपका गणित शिक्षण, तो गणित शिक्षण के बारे में आप जानेंगे इसमें पैडागॉजी ऑफ मैथमेटिक्स, आपका ये जो पेपर रहेगा बाहरी यानी कि एक्सटर्नल पेपर रहेगा आपका 70 और इंटरनल रहेगा 30, यानी कि टोटल 100। फ्रेंड्स ये तो हुए आपके 10 पेपर कंप्लीट हो गए हैं। अब हम देखेंगे कि आपके पेपर के अलावा आप लोगों से फाइल भी बनवाई जाती हैं, तो फाइल आपको कौन-कौन सी बनानी है। पहली फाइल रहेगी आपकी स्वबोध की, सेल्फ अंडरस्टैंडिंग की ये फाइल रहेगी आपकी। सेकंड फाइल रहेगी आपकी रचनात्मक नाटक ललित कला। नेक्स्ट फाइल आपकी रहेगी बच्चों का शारीरिक भावनात्मक स्वास्थ्य और शिक्षा।
Then last आपकी फाइल रहेगी इंटर्नशिप रहेगी, ये आपकी 24 दिन की रहेगी। तो इस तरीके से आपकी टोटल जो फाइल रहेगी, टोटल फाइल आपको बनवाई जाएंगी, तीन फाइल रहेंगी, तीन फाइल कंपलसरी है। और ये तो आपका इंटर्नशिप है, यानी कि ट्वेंटी फोर दिन की आपकी ट्रेनिंग रहेगी। अब हम देखेंगे इसमें, जैसा कि मैंने बताया था, आपका जो पहला पेपर है बाल अवस्था एवं बालक का विकास, इसमें आपको कितनी यूनिट कवर करनी है और एक एक यूनिट में कितने टॉपिक आपको पढ़ने हैं। तो आपकी टोटल कितनी यूनिट है फ्रेंड्स, टोटल फाइव यूनिट है। इसमें हम बात करेंगे यूनिट फर्स्ट की। तो यूनिट फर्स्ट में आपको सबसे पहले देखना होगा कि विकास संबंधी दृष्टिकोण क्या है। इसमें हम जानेंगे बाल विकास का परिचय, बुद्धि विकास एवं परिपक्वता की अवधारणा, विकास के संबंध में विविध दृष्टिकोण की अवधारणाएं, और इसमें हम पढ़ेंगे कि मनोविज्ञान एवं विकासात्मक सिद्धांत क्या हैं। फिर सेकंड टॉपिक आपका आ जाएगा बाल विकास के अध्ययन की विधियां, स्थायी विषय वस्तु, बहुआयामी, इनके बारे में देखेंगे। विकास सतत काल चलने वाली एक प्रक्रिया होती है। थर्ड पॉइंट रहेगा आपका बाल विकास के अध्ययन की विभिन्न प्रकार की प्रविधियां, कौन कौन सी प्रविधियां हैं, प्राकृतिकवाद, अवलोकन, साक्षात्कार, विशिष्ट झलक, ये सारी जो विधियां आपको पढ़नी होगी। उसके बाद आपका जो सिद्धांत दिया है, जीन पियाजे का सिद्धांत दिया है, और फोर्थ टॉपिक दिया है कि बच्चों की समावेशी शिक्षा की अवधारणा एवं प्रविधियां। इतना हमको फर्स्ट यूनिट में पढ़ना है। अब सेकेंड यूनिट आपकी बहुत छोटी सी है, इसमें आप पढ़ेंगे कि शरीर के गत्यात्मक विकास। तो शरीर के गत्यात्मक विकास में वृद्धि, परिपक्वता, शरीर गत्यात्मक विकास के लिए अवसर उपलब्ध कराने में अभिभावक एवं शिक्षा की भूमिका जैसे खेल। फिर नेक्स्ट रहेगा इकाई थर्ड, भाषा सामाजिक एवं भावनात्मक विकास, बोलना एवं भाषा विकास। इसमें आप पढ़ेंगे यूनिट थर्ड में पूर्व भाषा संप्रेषण, भाषा विकास की अवस्था, भाषा के स्रोत, घर, शाला, मीडिया, फिर भाषा के उपयोग, संवाद एवं वार्तालाप, बच्चों में बातचीत को सुनना, फिर है संवाद में सामाजिक सांस्कृतिक विभिन्नताएं, उच्चारण, संप्रेषण के विभिन्न तरीके और कहानी, सामाजिक विकास, सामाजिक विकास में परिवार, सहपाठी, स्कूल की भूमिकाएं। फिर नेक्स्ट है आपका सेकंड, सामाजिक विकास में स्पर्धा, अनुशासन, पुरस्कार, दंड की भूमिका। नेक्स्ट है संवेगों की आधारभूत समझ, गुस्सा, डर, चिंता, खुशी आदि। और फिर फोर्थ है संवेगों का विकास, संवेग के कार्य और जॉन बॉल्बी का लगाव का सिद्धांत। इतनी चीज़ आपको यूनिट थर्ड में कवर करनी है। अब हम देखेंगे यूनिट फोर्थ। यूनिट फोर्थ में आपको पढ़ना पड़ेगा समाजीकरण का संदर्भ। इसमें पहला टॉपिक है समाजीकरण की अवधारणा एवं प्रक्रिया। सेकंड है समाजीकरण में सामाजिक एवं सांस्कृतिक विभिन्नताएं। थर्ड दिया है परिवार, परिवार तथा वयस्क एवं बच्चों के बीच संबंध, पालन पोषण, अभिभावकों से अलग, झूला घर में रहने वाले बच्चे। फिर फोर्थ है आपका स्कूलिंग, शिक्षक का बालक के साथ संबंध एवं शिक्षक की भूमिकाएं। फिर नेक्स्ट है सहपाठियों के साथ संबंध, साथी मित्र के साथ संबंध, स्पर्धा एवं सहयोग, बचपन के दौरान एकाग्रता। और फिर छठवां पॉइंट है सामाजिक सिद्धांत एवं लैंगिक।
विकास। फिर इनमें दिया गया है कि लिंग आधारित भूमिकाओं का आशय, इसके प्रभाव क्या है, खेल के बारे में बताना है, शाला त्यागी की समस्याएं। कितने टॉपिक हो गए इसमें यूनिट फोर्थ में? कम से कम छः या सात टॉपिक हैं। अब हम यूनिट फाइव की बात करते हैं, तो इसमें दिया है बचपन, तो बाल श्रम, बाल शोषण, गरीबी, वैश्वीकरण, विद्यालय की समस्याएं, बचपन की अवधारणा, समानताएं, विभिन्न प्रकार के खास तौर से भारतीय संदर्भ में किस तरह से बचपन अपनाते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से जो आपका पहला पेपर है, और पहले पेपर में आपको कितना पढ़ना है, इतनी यूनिट दी है, इसी के अंतर्गत आपको पढ़ना होगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो हमारी यही एंड होती है। उम्मीद करती हूँ आपको छोटी सी वीडियो हमारी नॉलेजेबल लगी है। यदि आपको सेकंड पेपर का भी पूरी यूनिट चाहिए कि आपको सेकंड पेपर में क्या-क्या पढ़ना है, तो आप मुझे कमेंट में जाकर ज़रूर बताइए, जिससे मैं नेक्स्ट भी जो, जो प्रोवाइड करूँगी तो पूरे जो पेपर है उनकी सारी यूनिट्स आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूँगी। तो friend
channel Motivation By DIKSHA पर लाइक करिए, कमेंट करिए एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा friends. Thanks for watching, like and subscribe this video. Thank you friends.